मैंने पहले ये वीडियो बनाया था, उस वीडियो को काफ़ी लोगों ने पसंद किया। उसी से मोटिवेट होकर मैं आपके सामने Stock Market और binary trading का कंपैरिजन वाला ये वीडियो लेकर आया हूं। यहाँ हम ऐसी नौ बातों को कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि Stock Market और Binary Option trading में से कौन विन करता है। तो देखते हैं रिस्क है तो क्या सच में रिस्क है। नमस्कार, मेरा नाम है अल्पेश शेंद्रे, आप देख रहे हैं Sab Khairiyat Hai YouTube channel. बहुत बहुत स्वागत है आपका। यहाँ हम binary trading और Stock Market के ट्रेडिंग को कुल नौ बातों से कंपेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहला है, binary trading में प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ये प्रेडिक्शन कर आप पैसे जीत सकते हो या हार सकते हो। हार जीत शब्द इसलिए उपयोग कर रहा हूं क्योंकि ये एक जुआ है, या कह लो उससे भी बुरी चीज। जुआ क्यों बोल रहा हूं ये आप दूसरे पॉइंट से समझ जाओगे। यहाँ Stock Market में सिर्फ आपने खरीदे हुए शेयर के प्राइस ऊपर जाने पर जब आप उस शेयर को बेच देते हो तब आपको प्रॉफिट होता है। ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे कोई बिजनेस करते हो, बिजनेस में आप जब कम रुपए में सामान लाते हो और उसे दूसरे व्यक्ति को अपना प्रॉफिट ऐड करके बेच देते हो, बिल्कुल उसी प्रकार यहाँ पर शेयर की प्राइस कम होने पर लोग उसे खरीद लेते हैं और कुछ समय के बाद जब प्राइस ऊपर जाता है तो उसे बेचकर प्रॉफिट करते हैं। Binary trading में पैसा लगाने पर आपका प्रेडिक्शन सही हुआ तो आपको लगभग 30 से 80% का प्रॉफिट होगा, पर यदि आपका अनुमान गलत हुआ तो आपके लगाए हुए पूरे पैसे गए। और अनुमान सिर्फ 50-50 का ही होता है, जैसे कि जुए में होता है। जुए के भी कई खेल में स्किल होती है, लेकिन इसमें तो कोई भी स्किल नहीं है। और स्किल भी इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इंसानों ने बचपन में खेले जाने वाली हर गेम को पैसा लगाकर जुआ बना डाला है। नुकसान Stock Market में भी होता है, किंतु पूरे के पूरे पैसे डूबेंगे ऐसा नहीं होगा। जैसे कि मान लो आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो और आपने कोई सौ रुपये का शेयर खरीदा और उस शेयर का प्राइस उसी दिन कुछ समय में जीरो हो जाए, ऐसा होना नामुमकिन है। और यहाँ स्टॉप लॉस फीचर्स भी मौजूद होता है जिससे आप अपना नुकसान तय कर सकते हो कि यदि उस शेयर की कीमत निन्यानवे रुपये हो जाए तो अपने आप बिक जाए, और यदि आप डिलीवर पे स्टॉक बाय करते हो तो आप उस शेयर को कुछ महीने तक होल्ड करके भी रख सकते हो जब तक उसका प्राइस न बढ़े, जिसमें और भी कम रिस्क होता है। Binary trading में foreign currency, crypto currency, commodity इत्यादि चीजों पर ट्रेडिंग होती है। देखिए, दिखते तो दोनों ही नहीं है, ना ही हम इसे छू सकते हैं और ना ही इन्हें महसूस कर सकते हैं। ये सिर्फ अंक होते हैं जिसे हम सिर्फ स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनके सारे ब्रोकर कहीं आइलैंड पर बैठे हुए हैं। ये लोग उन देशों में अपनी कंपनियां लेकर बैठे हैं जिन देशों का वित्तीय कानून कमजोर है। यहाँ आपको ज्यादातर ब्रोकर भारतीय नजर आएंगे, जैसे कि angel broking, zerodha, upstox और कुछ भी बैंक भी है जो आपको Demate Account ओपन कर कर ट्रेडिंग करने की फैसिलिटी देती है। इनके ब्रोकर अर्थात एप्लीकेशन के सभी के ग्राफ में भिन्नता देखने को मिलती है, जो मैंने आपको इस वीडियो में लाइव रिकॉर्डिंग बताया है।
इसी भिन्नता में मशीन लर्निंग एल्गोरिथम द्वारा डाटा को आगे पीछे कर आपके साथ फ्रॉड किया जा सकता है। यहाँ तक कि मैंने यह भी पाया है कि कोई समय पे उस करेंसी या उस एसेट पे एक प्लेटफॉर्म पे ट्रेडिंग चल रही है तो दूसरे पे नहीं। यहाँ सभी एप्लीकेशन पर जानकारी एक जैसी होती है एवं सभी के टाइम फिक्स है। सुबह सवा नौ से stock market खुलता है और साढ़े तीन बजे बंद होता है एवं शनिवार रविवार छुट्टी होती है और त्योहारों की भी। binary trading भारत में इलीगल है, इसके लिए अभी कोई सरकार ने कानून नहीं बनाया है। यह पूर्ण रूप से लीगल है, सेबी का इस पर पूर्ण रूप से नियंत्रण है। आए दिन इस पर नए नए कानून बनते रहते हैं और संशोधन होते रहते हैं। कुछ समस्या हो जाने पर आपको कांटेक्ट करने के लिए कस्टमर केयर नंबर नहीं दिया जाएगा, सिर्फ ईमेल या चैट करो। यहाँ पर कस्टमर केयर सुविधा उपलब्ध होती है, समस्या होने पर आप कॉल भी कर सकते हो। पेमेंट निकालने की पॉलिसी भी बहुत विचित्र होती है यहाँ। यदि आपने किसी रेफरल लिंक से साइन अप कर बोनस ले लिया, मिनिमम इतना ट्रांजैक्शन करना होगा तो ही आप विड्रॉल कर सकते हो। ये वो हजार जाट के नाटक होंगे। यहाँ विड्रॉल रिक्वेस्ट डालने पर सीधा पैसा आपके बैंक अकाउंट में शाम के साढ़े पाँच बजे के बाद कुछ ही घंटों में या एक दिन में आ जाता है। कोई ट्रांजैक्शन करने की लिमिट नहीं है, कितना भी पैसा जमा या निकाल सकते हो, ट्रांजैक्शन चार्जेस भी नहीं होता। इसमें लोग स्ट्रेटेजी की बात करते हैं, किंतु सच मानिए ऐसी कोई भी स्ट्रेटेजी नहीं होती। मैंने ये वीडियो में बताया हुआ है कि कैसे इन सभी वेबसाइट के डाटा अलग-अलग होते हैं, उसी भिन्नता में डाटा को मैनिपुलेट किया जा सकता है और फिर आपका रियल मनी खत्म हो जाता है। सच मानिए तो स्ट्रेटेजी और कंपनी की बैलेंस शीट चेक करने की स्किल थोड़ी बहुत इसमें काम आती है, किंतु अचानक से कंपनी की ओर से आई या देश विदेश से कोई या दुख भरी या खुश खबर पूरे मार्केट की ऐसी तैसी कर देती है। जैसे कि आपको पता है कि मार्च में कोरोना की खबर जैसे ही मजबूत हुई थी तो सभी शेयर के दाम जो अचानक से गिर गए थे, पर वो समय इन्वेस्टरों का था। उस समय जिसने भी इन्वेस्ट किया होगा उसने आज अच्छे पैसे बना लिए होंगे। इसलिए सभी एक्सपर्ट हमेशा आपको राय देते हैं, गारंटी नहीं देते कि ये वाला शेयर खरीद लो, वो वाला शेयर खरीद लो। मेरे इस नौ कंपैरिजन के बाद stock market विनर रहा, किंतु बिना नॉलेज के इसमें कूदना भी आपके लिए महंगा पड़ेगा। रिस्क है तो इश्क है, ये डायलॉग से लोग इतना प्रभावित हुए हैं और मोटिवेट हुए हैं कि लोग बिना ज्ञान और स्किल के आज किसी भी लाइन में कूद रहे हैं, stock market में घुस रहे हैं और अपने समय और पैसों की बर्बादी कर रहे हैं। फिर बाद में होता ऐसा है कि जिससे उनको इश्क होता है वो इंसान पे उनके हाथ से चला जाता है। देखिए, फालतू की डायलॉग बाजी छोड़कर जान लीजिए मेरी ये बात कि एकमात्र ज्ञान और आपकी स्किल ही है जो आपको अमीर बना सकती है। Stock market में मैं भी इन्वेस्ट करता हूं, लेकिन उससे अपना घर नहीं चलाता। मैं stock market का प्राइस घटने पर डिलीवरी में स्टॉक खरीद लेता हूं और जब भी उसका दाम बढ़ता है तब उसे बेच देता हूं।
इसे जुआ नहीं कहते, इसे इन्वेस्टमेंट कहते हैं। वॉरेन बफेट भी इसी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी से दुनिया के अमीरों की लिस्ट में आते हैं। Stock Market में भी जुआ समान इंट्राडे ट्रेडिंग होती है, जिसमें निवेश कर कुछ समय में थोड़ा प्रॉफिट या नुकसान करने वाली सिस्टम भी है। अधिकतर नए लोग इसी में अपना ज्यादा नुकसान कर बैठते हैं। कुछ लोग प्रॉफिट भी कर लेते हैं। ध्यान रहे, Stock Market में घुसने से पहले आपको बहुत सी बातें सीखनी होगी। अगर आपने Binary Option की ये कंपैरिजन वीडियो नहीं देखी तो जरूर देखिए। आगे Stock Market की कुछ वीडियोस भी आने वाली है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो उपयोगी लगी हो तो लाइक कीजिए और ऐसी ही नॉलेजेबल और ट्रस्टेड वीडियो के लिए बने रहिए हमारे साथ अगले वीडियो के लिए। धन्यवाद।